तो सारे भैया ना भाई मेरी राम राम, मैं Jagdeep Sharma step up J sir YouTube channel पर आपका स्वागत करता हूं। भाई हरियाणा पुलिस का मामला लगभग तो सॉर्ट आउट हो गया लगभग, क्योंकि जवाहर यादव जी एक सबसे शानदार जानदार आदमी हैं, उन्होंने जो कहा वो मुख्यमंत्री साहब ने कह दिया, एक ही बात ऐसा माना जावा है। लेकिन फिर भी मैं हरियाणा पुलिस वाले तक कहूँ, भाई थोड़े से अलर्ट रहो, दिमाग में बात डालते रहो, घर जाकर आराम से सो ना, है ना, जब तरामी हो ले। तो बात यह है मेरे भाई, विषय आया है फौजियां की तरफ से CET को लेकर। CET को लेकर क्या मामला आया है कि कुछ फौजी भैया ने CET के फार्म भरे थे, उनके रिजल्ट आ गए, में पास हो गए। अब जो मोबाइल नंबर उन्होंने भरा था, अब यह सिर्फ फौजियां खातर नहीं, सबे खातर है CET का जो समस्या आ रही है। जितने भी भैया ने फार्म भरे थे उनके फार्मा में जो उन्होंने मोबाइल नंबर मेंशन कर दिया। अब मान लो सपोज किसी का अगर मोबाइल नंबर गुम हो जावे, मोबाइल नंबर मतलब सिम अगर गुम हो जावे, किसी कारणवश टूट जावे या दोबारा ना आवे, मेरी सिम थी मेरी बंद होगी, वह सिम किसी और ने निकलवा ली, किसी और के पास वो नंबर चला गया। अब जब मैंने दोबारा फार्म वो CET का रोल नंबर अगर कुछ करवाना, कुछ भी करवाना है, तो ओटीपी जो जाओगा ना उस पुराने नंबर पर जाओगा। कोई ईमेल आईडी का या कोई और ऐसा अल्टरनेटिव सिस्टम करा नहीं सरकार ने। अब जिनके भी पेपर क्लियर हुए थे या जिनके लिए भी जो भी बातें हुई थी वो आ, संकट में आ गई। तो हमारे चेयरमैन साहब भोपाल सिंह खदरी जी से मैं गुजारिश करूंगा कि उनका ऑप्शन बिल्कुल बंद ना करो आप। भैया कट कट ना कर रहे थोड़ी सी, भाई उनका ऑप्शन बिल्कुल बंद ना करो आप। मोबाइल नंबर की बजाय उनका मेल आईडी या कोई और ऐसा ऑप्शन दिया जाए, अगर उनका मोबाइल बंद हो जाए तो उसके बाद वे क्या ऑप्शन यूज कर सकें। ऐसे तो उनके सारे ऑप्शन ही बंद हो जाए हैं। मतलब मेरा समझ गए कि जिन भैया ने CET का पेपर दिया था, जो मोबाइल नंबर मेंशन करा था और वो मोबाइल बंद हो जावे, वो सिम बंद हो जावे, किसी और दौर चली जावे या कोई और मारे दौर सिम बंद होने के बाद कोई और उसने एक्टिवेट करवा ले, तो अभ्यर्थी के पास स्टूडेंट द्वारा कोई ऐसा ऑप्शन नहीं बचता कि उस मोबाइल नंबर की बजाय कोई और ऑप्शन में कोई ऐसा सवाल पूछा जा सकता है फार्म भरते टाइम जो मैं भरा है, या कोई ईमेल आईडी पे ओटीपी आ जाए, कोई और अल्टर, ऐसा नहीं है। तो सरकार उनके लिए ऐसा ऑप्शन निकाले, नहीं तो भाई उन बालका की बिरान माटी गणी है। फौजी भाइयों की तरफ से मैसेज था, उनके फोन मेरे पास भी आए हैं जो हमारे नरवाना से जो मास्टर जी हैं जैन जी, उनकी तरफ से भी यो मैसेज मेरे पास आया था, तो मैंने सोचा और काम सारे छोड़कर इस पर मैं वीडियो बना दूं। तो भाई CET वाले के लिए ये गुंजाइश बाकी है, इसके लिए सरकार कदम उठाए। CET का एक मुद्दा और है, लेकिन उस पर मैं बनाऊंगा तो यह वीडियो और लंबी हो जाएगी, लंबी वीडियो कोई देखता नहीं। तो फिलहाल यह वीडियो इतनी है, आपने अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, भारत माता की जय। Thank you मेरे भाई।